चलिए आज हम लोग इस वीडियो में सेशन पाँच का do it yourself take a challenge और सेशन एंड टेस्ट बनाएँगे। तो चलिए सबसे पहले तो do it yourself बनाते हैं। सेशन पाँच है ये और आईटी का तीसरा सेशन है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे क्वेश्चन क्या कह रहा है। क्वेश्चन कह रहा है open Paint insert a text box and write I like to learn new things set the text colour as purple to cut new word from sentence and select it select it and click on the cut option. तो देखो सबसे पहले क्या करो आप यहाँ पे स्टार्ट एग्ज़ाम करो। स्टार्ट एग्ज़ाम करने के बाद सबसे पहला काम आप क्या करोगे, यहाँ पे पेंट एप्लीकेशन स्टार्ट करोगे। तो ये देखो एक तो आप सर्च करके स्टार्ट कर सकते हो, दूसरा यहाँ पे टास्क बार में पिन किया हुआ है, सिंपली इस पर क्लिक करके यहाँ पे पेंट एप्लीकेशन स्टार्ट करेंगे। स्टार्ट करने के बाद क्या करना है, इंसर्ट ए टेक्स्ट बॉक्स। ये जो ए है ना, ए, इसी का नाम है टेक्स्ट बॉक्स। आप क्या करोगे, सिंपल इस ए पर क्लिक करो और इधर कहीं पे क्लिक करके आपको ये चीज़ लिख लेना है। जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है I like to learn new things, ये चीज़ इधर आप टाइप कर लोगे। टाइप करने के बाद क्या करोगे आप, इसका कलर जो है पर्पल करोगे। कलर कैसे होगा, तो इसके लिए इसको सेलेक्ट करिए सबसे पहले। सेलेक्ट करने के बाद आप इधर देखोगे तो इधर कलर है बहुत सारा, तो ये जो है सबसे कॉर्नर पे यही कलर है पर्पल। तो आप क्या करोगे, ये वाला कलर पर्पल कर लेना है। पर्पल कलर करने के बाद क्या करना है, to cut new word from the sentence, select it and click on the cut option. इसमें जो न्यू लिखा है ना, ये जो वर्ड न्यू लिखा हुआ है इसको कट करना है। तो ये कैसे होता है, तो पहले माउस से आप इसको सेलेक्ट कर लो और सेलेक्ट करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे ऊपर में ऑप्शन दिखेगा कट करने का। तो सिंपली आप इस पर क्लिक कर दो और क्लिक करके यहाँ से सबमिट कर दो। तो ये क्वेश्चन आपका सॉल्व हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं। तो पहले क्या करना है, पहले इसको स्टार्ट एग्जाम करना है। आप पहले स्टार्ट एग्जाम कर लो और फिर क्वेश्चन पढ़ो। तो पहले तो बैकग्राउंड में कुछ भी खुला हुआ है इसको यहाँ से डोंट सेव करके क्लोज करो और सबसे पहला काम पेंट एप्लीकेशन स्टार्ट करो। यहाँ पे पेंट एप्लीकेशन स्टार्ट होने के बाद क्या करना है, insert the shape five point star. यहाँ पे एक शेप लाना है फाइव पॉइंट स्टार। ये जो एरिया है इसको शेप बोला जाता है। तो इसमें क्या करना है आपको, ये सिक्स पॉइंट स्टार है, ये वाला जो स्टार है ये फाइव पॉइंट स्टार है। तो आप माउस से क्या करोगे, इसको ऐसे ड्रैग कर लोगे, ठीक है। फाइव पॉइंट स्टार लेने के बाद add new colour in custom colour, set the newly edit colour to save by using edit colour. In edit colours select any colour and click on okay, add custom colour. देखो इसके लिए क्या करना है, एडिट कलर के लिए आप इधर चले आओ, ये देखो कॉर्नर पे लिखा हुआ एडिट कलर, आप इस पर क्लिक करो और क्लिक करने के बाद क्या करोगे, कोई सा भी एक कलर ले लो यहाँ से और कलर लेने के बाद ऐड टू कस्टम कलर कर दो और फिर यहाँ से ओके कर दो। ओके करके सिंपली इधर सबमिट पे क्लिक कर दो। तो इस तरीके से दूसरा क्वेश्चन भी आपका बहुत ईजिली सबमिट हो जाएगा। आते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री।
हम यहाँ पे पहले स्टार्ट एग्ज़ाम कर रहे हैं, आप भी कर सकते हो। और उसके बाद क्या करना है, ये जो बैकग्राउंड में खुला हुआ है इसको यहाँ से क्लोज़ कर दो और फिर से यहाँ पे पेंट एप्लीकेशन स्टार्ट करो, चूँकि पेंट एप्लीकेशन ही बोल रहा है ओपन करने के लिए। फिर क्या करना है, insert the shape rounded rectangle, इधर भी शेप लाना है बट कौन सा, तो राउंडेड रेक्टेंगल शेप लाना है। तो देखो ये शेप वाला एरिया है, ये आपका हो गया रेक्टेंगल, इसके जस्ट बगल में दिया है राउंडेड रेक्टेंगल। आप क्या करो, इस पर क्लिक करो राउंडेड रेक्टेंगल पे, आ, इस तरह से बना लो। बना लेने के बाद क्या करना है, इधर टेक्स्ट बॉक्स लाना है शेप के अंदर और टाइप करना है सेव वाटर सेव लाइफ। आप क्या करोगे, एक टेक्स्ट बॉक्स लाओगे इधर। तो टेक्स्ट बॉक्स किसको बोलते हैं, ये जो ए है ना, इसी का नाम है टेक्स्ट बॉक्स। हम सिंपली इस पर क्लिक करेंगे और इधर क्लिक करके ये जो बोल रहा है कि ये चीज़ इधर आपको लिखना है, save water comma save life, ये चीज़ आपको इधर लिख देना है। लिखने के बाद क्या करना है, तो साइज जो है इसका 36 करना है और फॉन्ट चेंज करना है कॉमिक सेंस एम एस। तो देखो कैसे होता है ये, इसको सिलेक्ट कर लेना सबसे पहले, इसको सिलेक्ट कर लेना और साइज जो है ना यहाँ से चेंज होता है, ये जो लिखा हुआ है ना 36 ऑलरेडी लिखा हुआ है, फिर भी आप इस पर क्लिक करो और इधर जाके 36 ले लो साइज। 36 साइज लेने के बाद क्या करना है, इधर फॉन्ट चेंज करना है, कॉमिक सेंस एम एस करना है। तो फॉन्ट देखो यहाँ से चेंज होता है ऊपर से, यहाँ पे ये जो ड्रॉप डाउन है यहाँ पे क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखना है कॉमिक सेंस एम एस किधर लिखा हुआ है। तो ये देखो यहाँ पे है कॉमिक सेंस एम एस, तो इस पर क्लिक कर लेंगे और सिंपली इसको सबमिट कर देंगे। नहीं बना, एक बार और इसको ट्राई करते हैं। मैं भी ऐसा होता है कई बार आप बनाते हो बट एक बार में नहीं बनता है, तो उसको छोड़ना नहीं है, एक दो बार ट्राई करना है। हम इसको फिर से ट्राई करते हैं। तो सबसे पहले तो पेंट एप्लीकेशन स्टार्ट करेंगे। दूसरा क्या करेंगे, यहाँ से राउंडेड रेक्टेंगल शेप ले लेंगे ऐसे करके। राउंडेड रेक्टेंगल शेप लेने के बाद क्या करना है, इधर ये जो ए है इस पर क्लिक करके यहाँ पे क्लिक करेंगे और इधर लिख लेंगे save water and save life, ये चीज़ इधर लिख लेना है। लिखने के बाद इसको सिलेक्ट करेंगे माउस से। सिलेक्ट करने के बाद सबसे पहला काम तो फॉन्ट का साइज जो है 36 ले लेना है और फॉन्ट जो है चेंज करना है। बन तो रहा है बिल्कुल एब्सोल्युटली राइट बन रहा है, बट अगर सबमिट नहीं होता है तो आप एक दो बार ट्राई करके आप आगे बढ़ सकते हो। इसको छोड़ दो, इसको बाद में ट्राई करते हैं। फिलहाल आगे बढ़ जाते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर ले लेते हैं। ऐसा होता है कई बार कि आप सही भी बनाते हो बट सबमिट नहीं होता है, तो उस केस में आप दो तीन बार ट्राई करिए, उसके बाद आप आगे बढ़ जाइए, क्योंकि टाइम को भी देखना है, टाइम से सारा क्वेश्चन भी सॉल्व करना है। तो हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पहले, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं पहले। स्टार्ट एग्जाम करने के बाद पहले से जो खुला हुआ है इसको यहाँ से क्लोज कर दो। इसमें भी आपको क्या करना है, पेंट एप्लीकेशन स्टार्ट करना है। तो ये देखो यहाँ से हम पेंट एप्लीकेशन स्टार्ट करेंगे। Set the page colour as grey, यानी कि ये जो पेज है ना इसका पूरा कलर कर देना है ग्रे। तो वो कैसे होगा, तो उसके लिए ये जो आप देख रहे हो ना फिल विथ कलर, ये जो है आप इस पर क्लिक करो पहले और कलर जो है इधर ग्रे ले लेना है। तो I hope ये जो कलर है ये ग्रे है, यही कलर है ग्रे, ये ब्लैक हो गया और उसके जस्ट बगल में ग्रे कलर है। तो आप इस कलर पे क्लिक करके पूरे पेज में ये कलर डाल दो। पेज कलर करने के बाद क्या करना है, To delete a rectangular area on the canvas for select choose the rectangular selection option insert anywhere in drawing area right click on the section click on delete. देखो क्या करना है, आप इधर चले आना, सेलेक्ट पे चले आना, ये जो ऑप्शन है ना सेलेक्ट, आप इधर चले आना, यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा रेक्टेंगुलर सेक्शन सिलेक्शन, तो आप इस पर क्लिक करके माउस से कुछ ऐसे करके इसको सेलेक्ट कर लो, ठीक है। सेलेक्ट कर लेने के बाद क्या करोगे आप, इसी पे राइट क्लिक करोगे और राइट क्लिक करने के बाद आपको इधर दिखेगा ऑप्शन डिलीट करने का, तो आप इस पर क्लिक कर लो और क्लिक करके सीधा इसको सबमिट कर दो, एक बार में सबमिट हो जाएगा ये, ठीक है। तो इस तरीके से ये चौथा क्वेश्चन बन गया। अगला देखते हैं पांचवा क्वेश्चन। पांचवा क्वेश्चन भी पेंट एप्लीकेशन से ही है। तो भाई पहले तो क्या करना है, स्टार्ट एग्जाम करके पीछे का जो कुछ भी है इसको क्लोज करो, पेंट एप्लीकेशन स्टार्ट करो। स्टार्ट करने के बाद क्या कर रहा है, firstly select natural pencil from brushes. कह रहा है कि आप ब्रशेस पे जाओ और ब्रशेस में नेचुरल पेंसिल फाइंड करो। तो ये ब्रश हो गया, ऑयल ब्रश हो गया, क्रेयॉन हो गया, मार्कर है, ये है नेचुरल पेंसिल। तो आप नेचुरल पेंसिल पहले ले लो। फिर दूसरा कह रहा है इसका साइज जो है ना फोर पी एक्स करना है, तो ये देखो इधर साइज़ दिया हुआ है, तो आप साइज़ पे चले जाओ और देखो फोर पी एक्स कौन सा है, ये फोर पी एक्स ऊपर वाला ही है, फोर पी एक्स ले लिए। And the orange colour, orange colour बोल रहा है लेने के लिए, तो ये हो गया रेड कलर, ये हो गया ऑरेंज कलर। तो ऑरेंज कलर लेने के बाद क्या करना है, ड्रॉ ए सर्किल, यानी कि आपको माउस से क्या करना है, ऐसा करके एक सर्किल बना देना है और उसके बाद सीधा सबमिट कर देना है। तो देखो ये भी सबमिट हो गया। तो ये पांचवा भी सबमिट हो गया। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स। इस बार जो क्वेश्चन पूछ रहा है वो पूछ रहा है नोटपैड प्रोग्राम से। तो देखो इसको भी आप बहुत इजीली बना सकते हो। पहले इसको कट करो यहाँ से, ओपन द नोटपैड प्रोग्राम. तो आप क्या करो, एक तो आप सर्च कर सकते हो नोटपैड, या तो नीचे देख सकते हो इस तरह का जो आइकन है ये नोटपैड का आइकन है, तो आप यहाँ से भी नोटपैड स्टार्ट कर सकते हो। दूसरा आप यहाँ से सर्च में जाओ और यहाँ पे लिख दो नोटपैड। तो इस तरीके से क्या होता है, नोटपैड स्टार्ट हो जाता है। नोटपैड स्टार्ट होने के बाद save your document with name notepad using file tab. बोला कि आप फाइल टैब का प्रयोग करो और इसका सेव करो नोटपैड के नाम से। तो देखो कैसे होता है, फाइल पे जाओ, सेव पे जाओ और सेव पे जाने के बाद इधर आप लिख दो, क्या लिखना है, फाइल नेम नोटपैड ही लिखना है। तो फाइल नेम इधर हम नोटपैड ही लिख देंगे और नोटपैड लिखने के बाद सिंपली इधर सेव करेंगे और सेव करने के बाद यहाँ से सीधा सबमिट कर देंगे। तो ऐसा करेंगे तो आप छठा क्वेश्चन भी सॉल्व कर लेंगे। नंबर देखते हैं सेवन। ये भी क्वेश्चन नोटपैड से ही है, बहुत आसान होता है नोटपैड का। तो इसको पहले तो क्लोज करो और नोटपैड आप यहाँ से स्टार्ट कर लो, ठीक है। ये आइकन है नोटपैड का। नोटपैड स्टार्ट करने के बाद क्या करना है, साइज ए फोर करना है, ओरिएंटेशन लैंडस्केप करना है यूजिंग फाइल पेज सेटअप। ये सजेशन भी देता है, थोड़ा बहुत आपको समझना है। ये देखो बता रहा है फाइल जाओ और फाइल से पेज सेटअप में जाओ। तो हम चलते हैं फाइल से पेज सेटअप।
अब पेज सेटअप में आने के बाद ये हमको बोल रहा है कि साइज़ ए फोर करना है। तो देखो यहाँ पे साइज़ लिखा हुआ है, तो इस पर क्लिक करके साइज़ सबसे पहले ए फोर ले लेना है और साइज़ लेने के बाद ओरिएंटेशन लैंडस्केप करना है। तो देखो यहाँ पे ओरिएंटेशन है, ये पोर्ट्रेट है, ये लैंडस्केप है। तो सीधा इस पर क्लिक करके इधर ओके कर देना है, ओके करके इसको सबमिट कर देना है। तो ऐसा करेंगे तो आपका ये भी क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। नंबर आते हैं आठ में। नंबर आठ देखते हैं, ये भी नोटपैड से ही सवाल है। तो भाई पहले तो नोटपैड स्टार्ट करो। दूसरा काम क्या करना है इधर, type the text nature is our best friend. मतलब कह रहा है कि यहाँ पे आपको लिखना है ये नेचर इज आवर क्या है, best friend, best F R I E N D, ये चीज़ लिख देना इधर। ये लिखने के बाद क्या करना है, change its font as Arial, style bold italic, size twenty using format font. देखो आप क्या करोगे, इसका यूज़ करोगे फॉर्मेट फॉन्ट का। तो देखो यहाँ पे लिखा है फॉर्मेट ऊपर में, एडिट के जस्ट बगल में, फॉर्मेट पे जाओ और फॉर्मेट में जाने के बाद फॉन्ट में चले जाओ। अब फॉन्ट में जाने के बाद ये जो कह रहा है सबसे पहले कि फॉन्ट जो है एरियल करना है, एरियल ले लेंगे और बॉल्ड इटैलिक करना है। तो ये नैरो बॉल्ड है, यहाँ पे देखो दिखा हुआ है, लिखा हुआ है बॉल्ड इटैलिक, तो इस पर क्लिक कर दो बॉल्ड इटैलिक पे और साइज करना है ट्वेंटी। ये देखो साइज है यहाँ पे ट्वेंटी, इस पर क्लिक करके सीधा ओके कर दो और सबमिट कर दो। प्रॉब्लम आता है। चलो अगला क्वेश्चन बनाते हैं, क्वेश्चन नंबर एट। तो सबसे पहले स्टार्ट एग्ज़ाम करो और स्टार्ट एग्ज़ाम करने के बाद आ, सबसे पहला काम क्या करना है इधर, तो हमको नोटपैड स्टार्ट करना है। तो हम यहाँ से भी स्टार्ट कर सकते हैं। नोटपैड पे क्लिक करेंगे और क्या करना है इधर, ये चीज़ लिखना है, N A T U R E, sorry, nature is our best friend, ये चीज़ लिख देना है इधर। लिखने के बाद क्या करना है, इसका फॉन्ट चेंज करना है, Arial bold italic size twenty using format font. देखो अब पहले आप सेलेक्ट कर लो इसको, ठीक है, सेलेक्ट करके फॉर्मेट में चले आना और फॉर्मेट में, फॉर्मेट में आने के बाद यहाँ पे लिखा हुआ है फॉन्ट, इस पर क्लिक कर लेना। इस पर क्लिक करने के बाद सबसे पहला काम करना क्या है कि एरियल करना है फॉन्ट, फॉन्ट जो है एरियल करना है। दूसरा बोल क्या रहा है यहाँ पे, बॉल्ड इटैलिक करना है, तो बॉल्ड इटैलिक कर लेंगे। और तीसरा फॉन्ट नेम जो है ट्वेंटी कर लेंगे और ट्वेंटी करके इसको करेंगे ओके और फिर यहाँ से करेंगे सबमिट। तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर एट। नंबर देखते हैं नाइन।
आ, ये भी नोट पैड से ही सवाल है, नोट पैड से ही सवाल है। तो हम क्या करेंगे भाई, सबसे पहले तो डोंट सेव करेंगे, यहाँ से नोट पैड स्टार्ट करेंगे। नोट पैड स्टार्ट करने के बाद add the date and time in the page page from edit tab. बोला कि एडिट टैब पे जाओ और वहाँ से डेट एंड टाइम लो। तो देखो यहाँ पे एडिट टैब है, इस पर क्लिक करेंगे और सबसे नीचे यहाँ पे दिखेगा टाइम डेट, आप इस पर क्लिक कर लोगे और इसके बाद इसको सबमिट कर दोगे यहाँ से। तो ऐसा करेंगे तो नंबर नौ नंबर का भी सबमिट हो जाएगा। बन बचता है नंबर टेन, थ्री को एक बार और ट्राई करेंगे लास्ट में, पहले टेन को हम लोग बनाते हैं। तो इसको पहले क्लोज़ करिए, नोट पैड स्टार्ट करो यहाँ से, पहला काम। नोट पैड स्टार्ट होने के बाद क्या करना है, इधर change the left margin 50 millimetres and top margin 45 millimetre using file tab. तो देखो फाइल टैब में आना, पेज सेटअप में आना, यही बोल रहा है, फाइल टैब में जाना है, पेज सेटअप में जाना है। जाने के बाद ये जो लिखा हुआ है ना इंचेस में है, आ, तो फिलहाल अभी क्या करोगे इधर आ, देखते हैं, 50 लिख देता हूँ मैं, इधर 50 लिख देना है आ, लेफ्ट में, और टॉप टॉप किधर है, इधर टॉप में कर देता हूँ 45। चलो भाई लिख के ना इसको ओके करते हैं। कुछ प्रॉब्लम इसलिए चूँकि यहाँ इंचेस में है, मिलीमीटर का रहा है, उसका कुछ सेटिंग चेंज करना होगा। तो फिलहाल सबमिट करोगे तो सबमिट हो जाएगा, चूँकि आपको पेज सेटअप पे जाना है। तो पेज सेटअप पे जाते हैं तो आप वो सबमिट करते हो जाता है। एक बार तीसरा नंबर को फिर से ट्राई करते हैं, क्योंकि दो बार मैंने पिछले आ, पिछले बार ट्राई किया बट नहीं बना, बट एक बार और इसको ट्राई करते हैं। देखो इसमें क्या कह रहा है कि पेंट एप्लीकेशन स्टार्ट करना है, तो यहाँ से पेंट एप्लीकेशन स्टार्ट कर दिए। राउंडेड रेक्टेंगल शेप लेना है, तो ये जो शेप है इसका नाम है राउंडेड रेक्टेंगल। तो सिंपली इसको ऐसे लेके ड्रैग करो, फिर इसके अंदर लिखना है, तो लिखने के लिए ये ए का प्रयोग करेंगे, फिर इस बॉक्स पे क्लिक करेंगे और इधर लिखना है सेव वाटर और सेव लाइफ। चलो भाई ये चीज़ लिख दिए। लिखने के बाद क्या करना है, इसका साइज बोल रहा है थर्टी सिक्स करना है, तो वही चीज़ तो मैं कर रहा था उस समय भी, अभी भी मैं वही काम कर रहा हूँ। दूसरा क्या करना है, इसका फॉन्ट चेंज करना, कॉमिक सेंस। तो चलो भाई ये चीज़ हम चेंज कर लेता हूँ इधर कॉमिक सेंस, और कुछ तो नहीं करना इधर, ठीक है। बॉल्ड वॉल्ड है तो चलो भाई इसको हटा देते हैं अभी, एवरीथिंग is okay, ऐसा करके इसको करते हैं सबमिट। चलो भाई हमसे तो नहीं बना, बट आप लोग ट्राई करिएगा लैब में, दो तीन बार अगर बन जाता तो बहुत अच्छी बात है, नहीं भी बनता है तो चलो क्या कर सकते हो। तो फिलहाल इसको कर देते हैं यहाँ पे एंड टेस्ट, फिर यस करेंगे और एंड एग्ज़ाम करके इसको कंफर्म करेंगे। तो इस तरीके से आपका DO-IT-YOURSELF बन गया। अब आगे थोड़ा सा हम लोग देख लेते हैं इसका टेक ए चैलेंज क्या पूछ रहा है। Session five.
चलिए आगे हम लोग सेशन फाइव का टेकी चैलेंज देखेंगे। Do-IT-YOURSELF हमने बना दिया, अब चलते हैं टेकी चैलेंज पे। और टेकी चैलेंज में सबसे पहला क्वेश्चन जो है टेकी चैलेंज ट्वेंटी वन क्या बोल रहा है क्वेश्चन? हाँ देखिए यहाँ पे क्वेश्चन बोल रहा है कि you want to open the notepad application to create a text document, how will you open this application. तो ये एप्लीकेशन कैसे स्टार्ट होगा, आप स्टार्ट पे क्लिक करेंगे। पहले स्टार्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा विंडो एसेसरीज, आप इधर क्लिक करोगे विंडो एसेसरीज पे और फिर यहाँ मिलेगा नोटपैड। बस जैसे क्लिक करोगे ये सबमिट हो जाएगा। नंबर देखते हैं ट्वेंटी टू टेकी चैलेंज, ये बोल रहा है इस बार use appropriate step to open WordPad application. WordPad भी सेम वैसा स्टार्ट होगा। स्टार्ट बटन पे जाओ, विंडो एसेसरीज पे जाओ और वहाँ पे देख लो वर्डपैड, ये देखो सबसे नीचे यहाँ पे दिया हुआ है वर्डपैड, इस पे क्लिक कर लो तो ये भी बन जाएगा आपका। नंबर देखते हैं ट्वेंटी थ्री। ट्वेंटी थ्री बोल रहा है, प्रोसीड करेंगे पहले। आ, बोल रहा है you have created document using WordPad, you want to increase the font size of text, how will you increase the font size. Grow font का प्रयोग कैसे करोगे? तो देखो यहाँ पे ये जो इलेवन के जस्ट बगल में यहाँ है ना, ये बड़ा वाला ए, इसी का नाम है ग्रो फॉन्ट। तो आप सीधा इस पर क्लिक कर दो, एक बार में टेक ए चैलेंज सॉल्व हो जाएगा। नंबर आते हैं ट्वेंटी फोर। ट्वेंटी फोर क्या बोल रहा है? ट्वेंटी फोर पहले प्रोसीड कर लेते हैं। You want to print a WordPad document, how will you open the print dialog box. Print कैसे करोगे आप? तो देखो उसके लिए क्या करना होता है, फाइल पे आना होता है। फाइल पे आओगे, यहाँ पे प्रिंट करने का ऑप्शन दिखेगा, सीधा इस पर क्लिक कर दो और फिर हो गया, बस दो स्टेप में बन जाएगा। नंबर देखते हैं ट्वेंटी फाइव। तो पहला नंबर तो स्टार्ट करेंगे हम पहले यहाँ से। The function keys on the keyboard of the computer, function key का काम क्या है? Are shortcuts keyboard sort of specific task, cancel the procedures, enter numbers, control the answer. इसका जो होगा ना आंसर ये होगा कि कीबोर्ड शॉर्टकट है फॉर स्पेसिफिक टास्क, बिल्कुल सही होगा एक बार में। नंबर आते हैं ट्वेंटी सिक्स। ट्वेंटी सिक्स देखते हैं। ट्वेंटी सिक्स बोल रहा है an information system is a combination of people, procedure, software, hardware and data. Maybe इसका आंसर ट्रू होगा। चलो भाई ट्रू हो गया, सही है। नंबर आते हैं ट्वेंटी सेवन। ट्वेंटी सेवन क्या बोल रहा है? तो which of the following statement about the software are true. True software के लिए इसमें कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है? इट कंट्रोल्स हार्डवेयर डिवाइस, ये सही है। It is use to convert data into information, ये भी सही है। A program of software step by step instruction to do so all of this. इसका जो राइट आंसर होगा ना ऑल ऑफ this होगा, ठीक है। चलो भाई अट्ठाईस देखते हैं।
आ, क्या बोल रहा है इसमें? Rajiv mother wants to recharge her DTH account online, which option should you? DTH recharge करना है ना, तो ये देखो सामने यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ डीटीएच, इस पर क्लिक करेगा तो डीटीएच रिचार्ज कर सकता है। नंबर देखते हैं ट्वेंटी नाइन, रिप्ले करते हैं इसको। ट्वेंटी नाइन क्या बोल रहा है? Amit wants to save a web page, page कोई पेज है सेव करना है विकीपीडिया साइट का, what steps should he follow. तो देखो क्या करना होगा उसको, मेरे ख्याल से ये जो ये जो तीन बटन देख रहे हैं यहाँ पे, ये जो इस पर क्लिक करेगा और इधर कहीं मिलेगा सेव पेज एज, ये देखो यहाँ पे दिख रहा है सेव पेज एज, इस पर क्लिक करेगा, फाइल का नाम दे देगा और यहाँ पे क्लिक करना होगा, उसके बाद इसको सेव कर देना है। तो ऐसे उनतीस का हो गया टेक ए चैलेंज। आगे देखते हैं टेक ए चैलेंज थर्टी, इसमें क्या करना है। तो पहले देखते क्वेश्चन क्या आ रहा है। Payal is checking whether her vehicle details are correctly registered online, what are the initial step that need to follow. Status देखना है उसको, स्टेटस देखना है तो मेरे ख्याल से उसको ऑनलाइन सर्विसेज में आना होगा। चेक करते हैं, इस पर क्लिक करिएगा, ऑनलाइन सर्विसेज में आ गया। नो your vehicle details नीचे दिया हुआ है सेकंड नंबर में, नीचे से सेकंड व्हीकल डिटेल्स पे क्लिक करेगा, रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं भी डालेगा, हो गया। फिर टाइपिंग प्रैक्टिस है, खुद कर लेंगे आप। सेशन एंड टेस्ट बताता हूँ इसमें क्या क्या क्वेश्चन है। तो पहले हम स्टार्ट करते हैं इसको, क्या क्या क्वेश्चन है देख लेते हैं थोड़ा सा। तो कह रहा है in window operating system you can see multiple programs, का आंसर जो होगा ट्रू होगा। Okay, identify the program that coordinates computer resource, provide interface between user and computer the run, इसका जो आंसर होगा ऑपरेटिंग सिस्टम होगा। अगर ये क्वेश्चन आता तो ऑपरेटिंग सिस्टम देंगे। इसका जो आंसर होगा disk defragmenter use to remove unnecessary files, इसका आंसर ट्रू होगा। नंबर फोर देखते हैं, application software of program the written to maintain backup copy, to interact computer hardware, to help someone applying for the employment, to do particular job है creating, editing and saving information. मेरे ख्याल से यही आंसर होगा इसका चार नंबर। आते पचमा में, feature in M S window easier safer, इसका आंसर ट्रू होगा। पहले भी ये क्वेश्चन आ चुका है एक दो बार। एंटीवायरस प्रोग्राम जो है ये क्या करता है, आ, मेरे ख्याल से browser software hardware operating utilities है, यूटिलिटीज़। नंबर सेवन देखते हैं, डैश is design to prevent virus, window defender नहीं फायरवॉल देते हैं, क्योंकि पिछला बार डिफेंडर देते तो रॉन्ग हो गया था। Software is in ritual word program, program बोलते हैं इसको। चलो भाई आठ बन गया, यस कर दो, I am करते हैं, एंड एग्ज़ाम करते हैं, कंफर्म करते हैं और फिर यहाँ से ओके करते हैं। तो इस तरीके से क्या होता है कि आपका तीनों चीज़ बन के रेडी हो गया, ठीक है। छः सही हुआ, चलो दो ही रॉन्ग हुआ, बाकी छः सही हो गया। तो ये हो गया आपका सेशन पाँच का आईटी, SESSION 3, IT का सेशन थ्री। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे और भी इंफॉर्मेटिव वीडियोस आपके लिए आते रहेंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।